तो यात्रा चल रही है, मईंया सम्मान यात्रा है। तो मेरा पहला सवाल आपसे ये होगा हमारी माताओं बहनों से कि क्या झारखंड में आप लोगों के लिए, माताएं बहनों के लिए, बच्चियों के लिए हम लोग जो ये योजना लाए हैं, झारखंड मुख्यमंत्री मईंया सम्मान योजना, आप लोग इससे खुश हैं या नहीं हैं? दोनों हाथ उठा के आप बता दीजिए, उसी में जवाब हमको मिल जाएगा। हमारी माताएं बहनें, आप खुश हैं या नहीं हैं? बहुत बहुत धन्यवाद है। और ये धन्यवाद इसलिए है, ये मेरी तरफ से भी धन्यवाद है और हमारे झारखंडी सरकार की तरफ से भी धन्यवाद है और खास करके आपके प्यारे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी से भी ये धन्यवाद है, क्योंकि उन्होंने मुझे यही कहा था कि अगर तुम जाओगी तो जा करके सबसे पहला सवाल ये पूछना कि झारखंड की हमारी जितनी माताएं बहनें हैं उनको ये योजना पसंद आ रही है कि नहीं आ रही है। आपके हाथ उठाने से मुझे जवाब मिल गया, आपके हाथ उठाने से पूरे के पूरे झारखंड को जवाब मिल गया कि झारखंड में, झारखंड में मुख्यमंत्री मईंया सम्मान योजना हिट है। हिट है कि नहीं है? हिट है। और जब झारखंड की दीदी बहनों ने इसे हिट कर दिया है तो हमारे विपक्षों को तो वैसे ही जवाब मिल गया है कि उनकी पिक्चर फलॉप है। और हेमंत जी ने जो हमारी दीदी बहनों के लिए हजार रुपए खाते पर महीना, हर महीना, महीने का हजार रुपया, साल का बारह हजार रुपया, और इसकी जो आयु सीमा है वो 18 वर्ष से लेकर के 50 वर्ष तक है, जिसके लिए मैं माननीय मुख्यमंत्री जी हेमंत सोरेन जी को बहुत बहुत धन्यवाद इसलिए देना चाहती हूं क्योंकि एक महिला के स्वरूप में मुझे भी पता है कि घर की महिलाओं को गृहिणी की कोई वेतन या सैलरी नहीं होती है, और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने हमारी लाखों लाख बहनों को इसकी राशि दी है और ये वो आर्थिक स्वरूप से मजबूत हो सके, उनको किसी के सामने हाथ फैलाना ना पड़े। और ये सोच, ये सोच झारखंड के लिए क्रांतिकारी सोच है। झारखंड को बने हुए इतने वर्ष हो गए, लेकिन इतने वर्षों में भी किसी ने ऐसी सोच नहीं रखी थी कि महिलाओं को पीछे छोड़ दिया जाता था। घर में अगर आप देखते भी हैं, आप अगर देखते हैं कि पिताजी हो, भाई हो, अगर बाहर काम करने जाते हैं तो घर संभालती हैं माताएं, बहनें।
परिवार को देखती हैं, सुबह से उठ करके रात तक सबका ध्यान रखती है। पैसा जरूर कमा करके भाई दादा लाते हैं, पिताजी लाते हैं, लेकिन घर कैसे चलाना है ये घर की महिलाओं से ज्यादा अच्छा और कोई नहीं जानता है। और ये एक राशि नहीं है, मैं बार-बार कहना चाहूंगी, ये एक राशि नहीं है, ये एक हर झारखंड की हर महिलाओं को सशक्त कराने का एक प्रयास है और आप लोगों को आर्थिक स्वरूप से मजबूत करने का एक प्रयास है, ताकि छोटी सी छोटी जरूरतें जो हमारी होती हैं वो आप लोगों को किसी के सामने में झुकने के लिए, हाथ फैलाने के लिए आप मजबूर ना हो। आज।